प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को मुंबई दौरे पर रहे। पीएम मोदी ने मुंबई के छत्रपति Shivaji Park में जनसभा को संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने इंडिया गठबंधन के नेताओं पर संविधान और बाबा साहब का अपमान करने का आरोप लगाया। पीएम मोदी ने कहा कि 370 हटाकर उन्होंने संविधान की रक्षा की है। देखिए ये रिपोर्ट।
शुक्रवार शाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब अपनी चुनावी सभा के लिए मुंबई पहुंचे तो रैली के लिए Shivaji Park जाने से पहले वो पहुंचे चैत्य भूमि। वही चैत्य भूमि जहां डॉक्टर बी आर अंबेडकर का स्मारक है। प्रधानमंत्री ने संविधान निर्माता बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को श्रद्धांजलि दी और उनकी प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित की। अपनी चुनावी सभा से पहले बाबा साहेब को श्रद्धांजलि देना दिखाता है कि प्रधानमंत्री संविधान निर्माता बाबा साहेब के प्रति कितनी अगाध आस्था रखते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 को हटाकर एक संविधान लागू कर उन्होंने संविधान की रक्षा की है।
ये निराशा की गर्त में डूबे हुए वो लोग हैं जिनको आर्टिकल 370 का हटना भी असंभव लगता था। आज हमारी आंखों के सामने आर्टिकल 370 की जो दीवार थी ना, उस दीवार को मैंने कब्रिस्तान में गाड़ दिया है।
प्रधानमंत्री ने ईडी गठबंधन के नेताओं पर संविधान और बाबा साहेब का अपमान करने का आरोप लगाया और कहा कि यह लोग धर्म के आधार पर आरक्षण देना चाहते हैं, जो कि संविधान की भावना के खिलाफ है।
साथियों, इंडिया गाड़ी वाले लगातार बाबा साहब आंबेडकर का, हमारे संविधान का भी अपमान कर रहे हैं। बाबा साहब धर्म के आधार पर आरक्षण के खिलाफ थे। पूरी संविधान सभा एक मत हुई थी कि हमारे देश में धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होगा, लेकिन इंडिया गाड़ी वाले दलित, पिछड़े, आदिवासियों के हक का आरक्षण छीनकर धर्म के आधार पर वोट जिहाद करने वालों को देना चाहते हैं।
चैत्य भूमि में बाबा साहेब को श्रद्धांजलि देकर पीएम ने विपक्ष के उन दावों की हवा निकाल दी है जिसमें ईडी गठबंधन के कई नेता एनडीए के दोबारा सत्ता में आने पर संविधान बदलने की बात कह रहे थे। Shivaji Park की अपनी रैली में प्रधानमंत्री ने संविधान के प्रति पूर्ण निष्ठा व्यक्त की और बताया कि कैसे पंडित नेहरू ने संविधान के शरीर और आत्मा दोनों को चूर-चूर कर दिया।
इन्होंने पहला काम किया पंडित नेहरू ने, वो चित्र वाला संविधान अलमारी में रख दिया, बाद में उसकी आत्मा को उन्होंने चूर चूर कर दिया। अब ये लोग संविधान की पीठ में छुरा भोंकने की कोशिश कर रहे हैं। मैं कांग्रेस को किसी दलित पिछड़े आदिवासी का आरक्षण कभी भी छीनने नहीं दूंगा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि वह संविधान के रक्षक हैं और किसी को भी संविधान के साथ खिलवाड़ नहीं करने देंगे।
संविधान को लेकर इस बार विपक्ष ने प्रधानमंत्री और सरकार को घेरने का प्रयास किया, लेकिन प्रधानमंत्री ने अपनी कामों और नीतियों से इसका पुरजोर जो है जवाब दिया है। आखिरी चुनाव के लिए प्रधानमंत्री मुंबई में आए थे। हालांकि इस मुंबई दौरे में प्रधानमंत्री ने मुंबई स्थित चैत्यभूमि के दर्शन लिए। हालांकि इससे पहले भी अगर देखा जाए तो सरकार की नीतियों में कई ऐसे बदलाव देखे गए थे, फिर चाहे वो बुद्ध सर्किट का निर्माण हो या फिर जिस प्रकार से डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर ने संविधान में लिखी गई बातों का अनुसरण हो। शीर्ष शेलार, DD News, Mumbai.
आगामी चरणों के चुनाव के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने उत्तर प्रदेश के ललितपुर में जनसभा की। अमित शाह ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि आज यूपी में गाड़ियां बन रही हैं, मेडिकल डिवाइस पार्क बन रहे हैं। पहले 24 घंटे बिजली केवल ईद और रमजान में मिलती थी, अब भाजपा सरकार पूरे राज्य में 20 से 24 घंटे बिजली देती है।